हेलो बच्चों, एक बार फिर से मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे YouTube channel Hindi ki Padhai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने पिछले किसी वीडियो को मिस किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक उपलब्ध है, उसे क्लिक करके आप पिछले किसी भी वीडियो को देख सकते हैं। मेरे चैनल पर आपको कक्षा एक से कक्षा दस तक का Hindi विषय के सभी पाठ का वीडियो उपलब्ध मिलेगा। तो आइए आज की चैनल वीडियो में हम लोग पाठ पंद्रह मैं भी देखने जा रही हूँ। कक्षा एक Rimjhim पुस्तक का पाठ नंबर फिफ्टीन है। तो इसमें क्या है, आपके भी तो बहुत सारे दोस्त होंगे ना बच्चे, छोटे छोटे बच्चों के बहुत सारे दोस्त होते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखने जा रहे हैं दो छोटे छोटे चिड़िया के बच्चे जो कि आपस में दोस्त हैं, उनकी कहानी। तो आप पिक्चर में देखिए, एक अंडा यहाँ है और एक अंडा में से एक चूजा बाहर आ रहा है। क्या है लिखा हुआ, देखें हम लोग कहानी में। एक अंडे में से बत्तख का बच्चा निकला, तो ये अंडा फूटा और इसमें से कौन निकला, इसमें से एक बत्तख का बच्चा निकला, यानी डक का बच्चा, छोटा सा डकलिंग निकला। लो मैं अंडे में से निकल आया, बत्तख का बच्चा बोला। तो बत्तख का बच्चा जैसे ही अंडे से बाहर आया और खुश खुश हो गया। देखिए चेहरा कितना खुश है वो, और वो खुश होकर बोलता है, लो मैं अंडे से बाहर आया। एक अंडा भी और बचा है, उसके अंदर से कौन निकलेगा, देखें हम लोग। एक और अंडे में से मुर्गी का चूजा निकला। तो आप देखिए दूसरे वाले अंडे का जो अंडा था उसमें से मुर्गी का एक बच्चा निकला, यानी कि मुर्गी के बच्चे को क्या बोलते हैं, चूजा बोलते हैं। तो एक चूजा निकला और उसने क्या बोला, मैं भी आ गया, चूजा बोला। ये निकलते ही बत्तख के बच्चे से बात करने लगा और बोला मैं भी आ गया। मैं घूमने जा रहा हूँ, बत्तख का बच्चा बोला। तो ये बत्तख का बच्चा बोलता है कि मैं घूमने जा रहा हूँ। मैं भी चलूँगा, चूजा बोला। तो जैसे ही बत्तख का बच्चा बच्चा बोला मैं घूमने जा रहा हूँ, तो ये चूजा क्या बोलता है कि मैं भी चलूँगा। इसने कहा कि बत्तख के बच्चे से कि दोस्त मैं भी चलूँगा। मैं गड्ढा खोद रहा हूँ। ये कौन बोल रहा है, मैं गड्ढा खोद रहा हूँ। गड्ढा खोदने का मतलब होता है मिट्टी में छेद करना बड़ा सा, उसे गड्ढा कहते हैं उस छेद को। तो ये बत्तख का बच्चा बोला, कौन बोला ये बात, मैं गड्ढा खोद रहा हूँ, ये बात बत्तख का बच्चा बोला। आप देखिए चित्र में ये गड्ढे को मिट्टी में गड्ढा बना रहा है अपने चोंच की सहायता से। मैं भी खोदूंगा, चूजा बोला। तो ये चूजा है ना, वो तो जो भी चीज़ डक्का डकलिंग करता था बत्तख का बच्चा, वो सब कुछ उसे भी करने का मन कर रहा था। तो वो बोलता है कि मैं भी मिट्टी में गड्ढा बनाऊंगा, उसे मैं भी खोदूंगा।
मैं आ, मुझे एक केंचुआ मिला, बत्तख का बच्चा बोला। तो बत्तख का जो बच्चा है उसको आप देखिए एक केंचुआ मिला, तो उसने बोला कि मुझे एक केंचुआ मिला। चूजा क्या बोलता है? मुझे भी। तो उसे भी गड्ढे में से एक क्या मिल रहा है? देखिए उसे भी एक केंचुआ मिला। फिर आगे क्या हो रहा है? मैंने एक तितली पकड़ी। अब फिर से बत्तख का बच्चा क्या बोला? मैंने एक तितली पकड़ी। तो ये बत्तख का बच्चा है, उसने एक तितली को पकड़ रखा है अपने चोंच से। मैंने भी तितली पकड़ी, चूजा का चूजा बोला। तो चूजा तो नकलची है, जो जो बत्तख का बच्चा बोल रहा है वही वही वो बोल रहा है। तो वो भी अपने चोंच से तितली को पकड़ लेता है और बोलता है मैंने भी तितली पकड़ी। फिर क्या हुआ आगे? मैं तैरना चाहता हूँ, बत्तख का बच्चा बोला। तो ये जो बत्तख होते हैं वो कहाँ रहते हैं? वो पानी में रहते हैं। तो बत्तख का बच्चा बोलता है कि मैं तैरना चाहता हूँ। ये बात कौन बोल रहा है? डकलिंग यानी कि बत्तख का बच्चा बोल रहा है। मैं भी, चूजा बोला। तो चूजा तो नकलची है बत्तख के बच्चे का, तो वो बोलता है मैं भी तैरना चाहता हूँ, मैं भी स्विमिंग करना चाहता हूँ। तैरने का मतलब होता है स्विमिंग करना पानी में। पर जो मुर्गी होते हैं वो तो ज़मीन पे रहते हैं, उन्हें तो नहीं जाना चाहिए पानी में क्योंकि उन्हें तैरना आता नहीं है। देखिए फिर क्या हुआ। देखो मैं तैर रहा हूँ, बत्तख का बच्चा बोला। तो बत्तख का बच्चा और चूजा दोनों दोस्त बन गया था। बच्चा बत्तख का बच्चा पानी में उतरता है और पानी में उतर के अपने दोस्त से बोलता है देखो मैं तैर रहा हूँ, मैं स्विमिंग कर रहा हूँ। मैं भी तैरूँगा, चूजा बोला। तो वो तो नकलची था, अपने दोस्त का नकल करता था हर चीज़ में। बस चूजा बोलता है मैं भी तैरूँगा, और वो देखिए पानी में वो जंप कर जाता है। तो फिर क्या होता है, क्योंकि उसे तैरना तो आता नहीं था। बचाओ, चूजा डूबते हुए चिल्लाया। उसे तो तैरना नहीं आ रहा था ना, तो अब वो चिल्ला रहा है बचाओ बचाओ। तो बत्तख का बच्चा देख रहा है कि अरे मेरा दोस्त तो पानी में डूब जाएगा। फिर वो क्या करता है बत्तख का बच्चा? बत्तख के बच्चे ने चूजे को पानी से बाहर निकाला। तो वो भी तो छोटा बच्चा था ना, फिर भी वो अपने चोंच से अपने दोस्त के बाल को खींच खींच के उसको पानी से बाहर निकालता है। आगे क्या हुआ होगा बच्चों, अब आगे की कहानी आपको बनाना है। तो आप देखिए आगे क्या हुआ है। जब वो बाहर आता है तो अपने शरीर को झटक करके पानी को बाहर निकाल रहा है, डूब गया था चूजा पानी में। और ये डकलिंग जो है बत्तख का बच्चा, वो बेचारा बोल रहा है दोस्त तुम क्यों मेरी नकल करते हो, तुम्हें नकल नहीं करना चाहिए, सब अपने अपने चीज़ में माहिर होते हैं, तुम जिस चीज़ को अच्छे से जानते हो तुम्हें वो काम करना चाहिए, दूसरे की नकल हमें नहीं करना चाहिए। ऐसी बातें बत्तख का बच्चा चूजे को ज़रूर बोला होगा। आइए अब हम लोग अभ्यास देखते हैं।
नाम दो। चूजा बार बार बतख के बच्चे को नकल करता है, बतख के बच्चे की नकल करता है, उसे चिढ़ाने वाला एक नाम दो। तो चूजा बार बार नकल कर रहा था ना, तो उसे चिढ़ाने वाला, टीच करने वाला थोड़ा सा एक नाम हम लोग को देना है। तो उसका नाम हम क्या दे सकते हैं? उसका नाम हम दे सकते हैं नकलची। क्या हम उसको लिख सकते हैं? हम उसको नाम दे सकते हैं नकलची, है ना, क्योंकि वो तो नकल करता था, तो उसको हम लोग नकलची नाम दे सकते हैं। अब है अगला, क्या डूबेगा क्या तैरेगा। तो यहाँ तीन चीज़ है, एक चार चीज़ है। एक है लकड़ी का टहनी, एक पत्थर है, एक पत्ता है और एक चौक पीस है। तो इसमें से कौन कौन डूबेगा? तो ये जो लकड़ी का टहनी है ये तो नहीं डूबेगा, इसे हम पानी में डालेंगे तो ये नहीं डूबेगा, ठीक है। जब पानी में हम इसको डालेंगे तो ये नहीं डूबेगा। पत्ता भी पानी में नहीं डूबेगा, पत्थर डूब जाएगा पानी में। और चौक पीस पहले तो नहीं डूबेगा, लेकिन बाद में पानी में भीगने के बाद ये डूब जाएगा। अब है करके देखो और निशान लगाओ। तो करके देखना है हमें पहले, अगर ये सब सामान आपके पास है घर में तो आप इन सबको पानी में डुबा कर देख सकते हैं। जैसे कि चौक पीस, तो चौक पीस पहले नहीं डूबेगा लेकिन बाद में वो डूब जाएगा भीगने के बाद। पत्थर ये पानी में डूब जाएगा अगर आप डुबाएंगे तो। रुई शुरू शुरू में तो वो नहीं डूबेगा, लेकिन बाद में पानी को एब्जॉर्ब करने के बाद सोख लेगा और वो डूब जाएगा। कागज़ ये पानी में नहीं डूबेगा, है ना, वो पानी में नहीं डूबेगा। टहनी वो भी पानी में नहीं डूबेगा। पेंसिल, पेंसिल तो लकड़ी से लपेटा हुआ रहता है, इसके चारों तरफ लकड़ी होता है तो वो पानी में नहीं डूबेगा। छिलनी वो प्लास्टिक का बना हुआ होता है, इसलिए वो भी, सॉरी यहाँ पे, वो भी उसमें नहीं डूबेगा। तो टहनी, पेंसिल, छिलनी और कागज़ ये चारों के चारों पानी में नहीं डूबेंगे। उम्मीद है बच्चों ये वीडियो आपको पसंद आएगा, तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।